इसने बाजवा की पूंछ पे पैर रखा था तो इसको क्या लग रहा था कि सरदार बहुत खुश हो गया, शाबाशी देगा। क्यों? जो लोग कहते हैं ना इंडिया में पाकिस्तान के चार टुकड़े होंगे, इसने बिना टुकड़े करे पाकिस्तान के दिल के टुकड़े कर दिए यार, चाहे पाकिस्तान के टुकड़े ना कर। ये लोग कहते हैं ना दुनिया में इंडिया में इन्वेस्टमेंट आ रही है, हमारे क्यों नहीं इन्वेस्टमेंट आ रही है, एक ही साथ आजाद हुए। तो ये अक्सर यूट्यूबर को नहीं देखा जी एक ही साथ आजाद क्या हुआ है, क्या लग रहा है, वो कहाँ खड़े हैं, हम कहाँ खड़े हैं। <laughs> अरे तुम कहीं नहीं, तुम लेटे हो यार, खड़े तो हम हैं, तुम लेटे हुए हो। हाँ जी वो तुसी दसो जी, वो कहाँ खड़े हैं, हम कहाँ खड़े हैं, आप कहाँ खड़े हैं, वो कहाँ खड़े हैं, यही करते रहते हैं, खड़े हैं बैठे हैं, ठीक है। ये इसीलिए तुम लेटे हो जमीन पे, तो हरकतें ऐसी हैं तुम्हारी। हम तो कहते हैं कि इमरान खान जैसा कोई लीडर नहीं मिल सकता पाकिस्तान को, प्लीज ये अपना वापस लें और इमरान खान को वापस प्राइम मिनिस्टर बनवाएं मुल्क का, मिनिमम टेन ईयर्स। और अगर दस साल के लिए प्राइम मिनिस्टर बन गया वैभव पाकिस्तान का तो हमारा काम हो जाएगा। है जो आपने ट्वीट करा था ना, for every Noori Natt there is a Maula Jatt, है ना, पाकिस्तानी ज्यादा रेफरेंस समझ पाएंगे ये, जो इंडियंस को नहीं पता। बड़ी फेमस मूवी है मौला जट, अभी उसकी आई है द लेजेंड ऑफ मौला जट, नई वाली। खैर आ, मैं ये कहना चाहता हूं कि यार बाजवा को इन्होंने धक्का दिया, जिसको कहते हैं सौ सुनार की एक लोहार की। इन्होंने खूब बाजवा को जानवर है, न्यूट्रल तो जानवर होता है, ये वो, खूब इन्होंने गाली दी। बाजवा ने बस एक इशारा करा, ये पांच साल के लगे। अब ये कोर्ट में जाएगा और कोर्ट में जो जज बैठा है उसको भी बाजवा का कॉल जाएगा। ये होगा, इस्लामाबाद हाईकोर्ट की बात कर रहे हैं ये लोग, जितने भी जुल्फी बुखारी को ले लीजिए और, और डब्बू जी हमारे फवाद चौधरी, डब्बू जी भी यही कह रहे हैं कि हम जाएंगे। और बात यह है कि मरे मन से, मरे मन से शाह महमूद कुरैशी भी बोल रहा है। शाह महमूद कुरैशी चाहता है माइनस वन फार्मूला ना, वो तो माइनस वन फार्मूला उसी के दिमाग की उपज तो है जो बेचने की कोशिश कर रहा है कि यार इमरान खान चला जाए, पीटीआई मैं संभाल लूं। He is always wanted that, either you make me CM of Punjab और you make me PM of Pakistan, उसकी दो ही चॉइसेस हैं। बाकी he is not interested in foreign minister, foreign minister. तो इमरान खान को सिर्फ ये कहता था कि अगर तुम, ठीक है, अगर तुम वो घड़ी का लोचा नहीं करते तो ये घड़ी नहीं आती, साफ सीधी बात। वो घड़ी तुमने बेची तो ये घड़ी तुम्हारे जीवन में आई, ठीक है, घड़ी माइनस घड़ी इज इक्वल टू घड़ी। तो ये हो गया इमरान खान के साथ। तो वैभव डब्बू जी ने एक वीडियो रिकॉर्ड करा, Fawad Chaudhry, former minister of information technology, है ना।
मतलब आपके लिए मुश्किल हो रहा है ना इमरान खान का वहां पर ये बयान हिंदुस्तान के चैनल पर उसको क्लैरिफाई करने में मुश्किल हो रही है। आपने अपनी पार्टी को बचाने के लिए या उसे मजबूत करने के लिए उस इदारे को उन्होंने कटघरे में खड़-, खड़ा कर दिया है कि हिंदुस्तान के चैनल पर बोलने में आपको दिक्कत आ रही है। मान लीजिए ना ये बात।
होगी आप लोगों की तो ख्वाहिश होगी ना, इंडिया की तो ख्वाहिश होगी ना, इंडिया की तो ख्वाहिश होगी कि पाक फौज के हवाले से, आईएसआई के हवाले से खूब धूम धमाका, खूब जनाब क्रिटिसिज्म, खूब कंट्रोवर्सी, वो तो आपकी ख्वाहिश होगी।
हमारी ख्वाहिश नहीं है, हमारी ख्वाहिश नहीं है, ये हमारा, ये, ये हमारा एम है सर कि आईएसआई को एक्सपोज करना है।
क्योंकि मैं पहले भी बड़े मैंने आपके पिछले छह सालों में आपके, लेकिन हम यहाँ पर
अब वो आप ही कर दे रहे हैं तो थैंक यू सो मच।
सुनो, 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 मैं एक रिस्पॉन्सिबल पाकिस्तानी पॉलिटिशियन हूँ और मैं उसी हद तक आपके सामने कि मेरी
मैं मैं मुझे मुझे अगर चौहान साहब अगर।
हाँ सर मुश्किल हो रही है लेकिन ये बात सुनिए आप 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 एक बस एक क्लैरिफिकेशन के लिए कह रही हूँ फैयाज भाई।
मुश्किल नहीं है।
मेरी बात सुनिए।
हमारा एक ही एजेंडा है पाकिस्तान बैरूनी ताकतों के इशारों पे
मैं आपको नहीं एक ही एजेंडा नहीं है। आपका जो एक ही एजेंडा उसे एक्सपोज करना है सर और वो हम नहीं कर रहे हैं।
हमने उसको नहीं मानना।
वो आज आज की तारीख में मेरे तो डियर मोस्ट हो गए इसलिए हो गए क्योंकि उन्होंने आईएसआई की पोल खोलने का अब जो है इरादा बना बना लिया है। और इसीलिए हमें तो वो इस बार थोड़े पसंद आएँगे। So all the best to you Fayyaz साहब। मेरे पास वक्त की कमी है लेकिन आगे भी आपसे मुलाकात करने की मैं इच्छुक रहूँगी।
ऐसी कोई बात नहीं है।
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आपने देखा, अभी मैंने दो आपको वीडियो शेयर की है, आपने हो सकता है आपने देख भी लिया हो। क्या है उस वीडियो में? एक वीडियो में वो वही मेजर क्या कह रहा है, वो ये कह रहा है कि इमरान खान को 10 साल के लिए हुकूमत दे दी जाए तो हमारे मकासद पूरे हो जाएंगे, और हमारे मकासद क्या हैं कि पाकिस्तान टूट जाएगा, तबाह हो जाएगा। एक तो ये मैं शॉर्ट आपने सुन लिया। दूसरा ये जो है आपके आ, मीडिया में, चलें ये मेजर ने तो बोला बोला, जब मीडिया में आपके जो इंडियन मीडिया में सवाल पूछा एंकर से और क्रॉस हुआ तो उसमें उसने क्या कहा? कहते जनाब हम तो चाहते ही हैं कि पाकिस्तान की आईएसआई जो है वो डिस्टेबलाइज हो, पाकिस्तान की जो आईएसआई है वो उसमें टूट फूट हो, उसमें वो कमज़ोर हो, पाकिस्तान की फ़ौज कमज़ोर हो, और ये काम इमरान खान कर रहे हैं। उन्होंने कहा इमरान खान वो काम कर रहे हैं जो हम चाहते हैं। उस एंकर ने बोला हम इंडियन चाहते हैं कि पाकिस्तान की एक जो बहुत फ्रंट लाइन या बैक लाइन सपोर्ट है आईएसआई की, पूरी दुनिया में नंबर वन एजेंसी है। ये ये मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूँ, जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है आपके, जो ये जो रिसर्च करती है, उनका ये कहना है, और एक दफ़ा नहीं कहा है, कई दफ़ा ये हुआ है कि पाकिस्तान की आईएसआई जितनी भी दुनिया में आईएसआई है उससे ज़्यादा नंबर वन आई है। तो पाकिस्तान की नंबर वन आईएसआई जो है वो उसमें कमज़ोरी आए और उसको नुकसान पहुँचे तो किसको नुकसान पहुँचेगा? पाकिस्तान को नुकसान पहुँचेगा। पाकिस्तान की फ़ौज को नुकसान पहुँचे तो पाकिस्तान को नुकसान पहुँचेगा। तो उसने ये बात खुल के कही, जब उन्होंने कहा कि आप तो चाहते ही हैं, उसने कहा जी हम तो चाहते हैं, हम तो चाहते हैं, ये इंडियन, हर इंडियन ये चाहता है कि पाकिस्तान की जो बैक सपोर्ट है, पाकिस्तान की जो आईएसआई है, वो इतनी कमज़ोर हो जाए कि हम पाकिस्तान को तोड़ सकें। तो उसने कहा ये काम हम तो चाहते हैं, इमरान खान कर रहे हैं, इमरान खान ये काम कर रहे हैं। वो मेजर भी यही कह रहा है कि जो हम करना चाहते थे, और इससे पहले भी उसकी वीडियो देखी होगी जिसमें कहा था उसने कि हम अरबों डॉलर खर्च करके हमारी एजेंसीज या और दुश्मन मुल्क की एजेंसीज वो काम नहीं कर सकी जो कि इमरान खान ने अकेले कर दिया है। तो इमरान खान के मकासद क्या हैं? मकासद वो कह रहे हैं ना कि वो हमारा एजेंडा पूरा कर रहे हैं, तो इमरान खान उनका एजेंडा पूरा कर रहे हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। आज का जुलूस निकाला उन्होंने। लाहौर की 2017 की जो सेंसस है, 2017 का सेंसस, उसके लिहाज से तकरीबन आबादी लाहौर की है 11.13 मिलियंस। और बहुत अहम ज़राए से जो मुझे पता चला, ज़ाहिर है वो अहम ज़राए मालूमात रखते हैं इन चीज़ों की, उन्होंने मुझे कहा कि चार हज़ार से छः हज़ार अफराद निकले। तो चार हज़ार से छः हज़ार अफराद अगर 2017 के ही सेंसस हम मान लें कि 11.13 मिलियन लोगों में से सिर्फ चार हज़ार छः हज़ार अफराद निकले, जबकि अब लाहौर की आबादी अगर 2022 में सेंसस किया जाए तो तकरीबन इसमें अब चार पाँच मिलियंस बढ़ चुके हुए हैं। इसका मतलब है तकरीबन वहाँ आपके 15.14 मिलियन के करीब इस वक्त आबादी होगी, जिसमें से चार हज़ार या छः हज़ार लोग आए। और ये वो लोग हैं जो लाहौर से भी हैं और पंजाब के दीगर शहरों से भी आए हैं। और ये रात होगी तो असल हकीकत पता चलेगी कि इनके इस जुलूस में कितने लोग ठहरते हैं। इसीलिए इन्होंने क्या किया कि 11 बजे के बाद ख़िताब होगा और उसके बाद ये चले जाएंगे अपने घरों को, फिर ये शाहदरा से शायद ज्वाइन करेंगे, फिर ये आगे जाएंगे कामों, तो ये स्टेप वाइज बढ़ रहे हैं। तो कहने का मतलब ये है कि ये है इस वक्त स्ट्रेंथ जो कि हमें पता चली है। अब कोई इसको लाखों कह दे तो अब हम क्या कह सकते हैं, लेकिन एक्चुअल स्ट्रेंथ ये है। अगर आप नहीं मानते, चलें 2000 ऊपर कर दें, 2000 नीचे कर दें, तो फिर भी 8000, 4000, 2000, 3000। तो इंडिपेंडेंट बड़ी अहम इदारे के ज़रिए इनकी अभी जो आप जुलूस था उसमें चार हज़ार से छः हज़ार है। और जब जुलूस चलता है ना तो उसके पीछे जो ट्रैफिक आ रही होती है वो लगता है कि वो भी जुलूस का हिस्सा है। बारह इमरान खान साहब ने कहा है कि जनाब हम हम जो है इस्लामाबाद में रेड एरिया नहीं जाएंगे, और हुकूमत ने भी साफ तौर पे कहा है कि जो रेड एरिया आएगा उसे हम रेड कर देंगे। इसके अलावा इमरान खान ने आज पहले फिर आज अपने पहले ख़िताब में जो आज उन्होंने जुलूस निकाला, उन्होंने D G I S I और आर्मी चीफ के ऊपर अटैक किया है। इमरान खान वो वाहिद सियासतदान हैं जो जिनको पाकिस्तान की हुकूमत ने पिछहत्तर साल में, मैं बता रहा हूँ, चाहे आप अल्ताफ़ हुसैन को ले लें, चाहे वली ख़ान को ले लें, चाहे आप बुख्ती साहब को ले लें, चाहे किसी को ले लें, चाहे गफ्फार खान को ले लें, किसी को भी ले लें, पाकिस्तान की पिछहत्तर साल तारीख़ में अगर हुकूमत ने, फ़ौज ने और अदलिया ने खामोशी इख्तियार की है और कोई एक्शन नहीं लिया है तो इमरान खान वो पहले सियासतदान है। और दूसरा ये कि इस इमरान खान साहब वो पहले सियासतदान हैं जिन्होंने इस कदर रेड लाइन क्रॉस की है जो आज से पहले पाकिस्तान के किसी सियासतदान ने नहीं गुजरा। मैं तो अल्ताफ़ हुसैन को भी देखा है, ठीक है बहुत गलत किया है और उसके ऊपर वो सज़ा भुगत रहे हैं, लेकिन जितना अल्ताफ़ हुसैन ने किया उससे कहीं ज़्यादा इमरान खान रेड लाइन क्रॉस कर चुके हैं और कोई पाकिस्तान का सियासतदान उस रेड लाइन को नहीं क्रॉस किया है। एक तरफ ये बात है, दूसरी तरफ मैंने बताया कि जनाब अली किसी यानी पाकिस्तान के किसी हुकूमत ने, फ़ौज ने और अदलिया ने इतना रिलीफ नहीं दिया है, किसी भी सियासतदान को इतना मौका नहीं दिया है जिसने भी फ़ौज के ऊपर, अदलिया के ऊपर, पाकिस्तान की कौमी सलामती के ऊपर कोई ऐसी बात की है उसको फौरी रिएक्शन मिला है। लेकिन इमरान खान कुछ नहीं। तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये कर नहीं सकते, इसका मतलब ये है कि हुकूमत, अदलिया और फ़ौज को अब उस रेड लाइन को जिसको इमरान खान अबूर कर चुके हैं उसके ऊपर एक्शन लेना ही लेना है। और अगर आप नहीं लेंगे तो फिर इंडियन मीडिया, इंडियन के एनालिस्ट या और कोई दूसरे लोग ये बिल्कुल बोलेंगे और खुल के बोल रहे हैं कि जो काम हमारा था, जो काम इसराइल का था, जो मकासद मुल्क दुश्मन, पाकिस्तान के मुल्क दुश्मनों का था, वो तो खुल के कह रहे हैं कि हम तो चाहते हैं कि पाकिस्तान की फ़ौज में दरार आए, पाकिस्तान की फ़ौज में बगावत हो, पाकिस्तान की फ़ौज को नुकसान हो, आईएसआई जो दुनिया की नंबर वन इदारा है इंटेलिजेंस का उसको कमज़ोर किया जाए, ये तो हमारे मकासद में है और इमरान खान कर रहे हैं। तो पहचानिए आप लोग इमरान खान को जो नहीं पहचान पा रहे हैं। देखें पीटीआई में लोगों ने छोड़ना शुरू कर दिया है इमरान खान को, माँ सवाए उन लोटों के और उन सियासतदानों के जिनका कोई मुस्तकबिल नहीं है, जिनको पता है कि इमरान खान गिरे तो हम भी ज़मीन में गिरेंगे। एक और बहुत अच्छी बात हुई कि परवेज़ इलाही, आईजी पंजाब और चीफ मिनिस्टर पंजाब जो हैं, चीफ जस्टिस पंजाब जो है, चीफ जस्टिस कह रहा हूँ, चीफ सेक्रेटरी पंजाब, उन्होंने इमरान खान के ऑर्डर्स को मानने से इनकार किया है। सुना है कि इस सिलसिले में फेडरल ने कोई ऑर्डर जारी किया है, मैं मुझ मेरी अभी बात नहीं हुई है, लेकिन किसी ने कहा है शायद आइन का आर्टिकल 149 है जिसके तहत ये सारी इंतज़ामी अख्तियारात फेडरल ने ख़ुद ले लेती है। तो आइन में ऐसे अख्तियारात मौजूद हैं, लेकिन क्योंकि मैंने अभी तक वो लेटर नहीं देखा है, सिर्फ सुना है, तो बिल्कुल सही किया फेडरल ने अगर ऐसी सूरत हाल है, क्योंकि इमरान खान के मकासद क्या हैं। और देखें ना, फैसल वावडा ने बता दिया था कि जी उन्होंने इन जुलूस को खूनी जुलूस बनाना है, अपने ही लोगों को मरवाना है। और ये इंटेलिजेंस रिपोर्ट आ चुकी है कि इनके जुलूस में दहशत गर्दी भी हो सकती है और इन्हों, इनके आने वाले जुलूस में बाहर से जो लोग आए हैं, वो क्रिमिनल्स हैं और वो आपके असले के साथ हैं और वो कुछ भी कर सकते हैं। ये इंटेलिजेंस रिपोर्ट है जो दे दी गई है हुकूमत को। तो फैसल वावडा की वो बात सही है कि इस जुलूस के ज़रिए अपने ही लोगों को मरवा के खून बहा के इमरान खान अपनी सियासत का खेल खेले हैं या जो भी उनका एजेंडा है, बज़ाहिर तो एजेंडा उनका ये लगता है कि वो पाकिस्तान की फ़ौज, क्योंकि आज भी उन्होंने हमला किया, आईएसआई पे हमला किया। मुझे हैरानगी है कि ये फ़ौज और ये आईएसआई इससे पहले जो लोग थे वो एक जुमला कहते थे तो उन उनको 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 अकल आ जाती थी कि उन्होंने कितनी बड़ी बात की है। और ये शख्स को इतना ढील मिल रहा है, लेकिन ये ढील अब नहीं मिलना चाहिए, क्योंकि अब ये कौमी सलामती के ख़िलाफ़ जा रहे हैं। अब ये पाकिस्तान के अहम कौमी सलामती के इदारों के ख़िलाफ़ जा रहे हैं, ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जा रहे हैं। गोया ये इस वक्त मुकम्मल तौर पर ऐसे हालात पैदा कर रहे हैं जिससे मुल्क जो है वो अदम इस्तेहकाम का शिकार हो जाए। वो अलग बात है कि फ़ौज और इंटेलिजेंस ने ये बात वाज़ेह तौर पे कह देगी कि मुल्क को इंशाअल्लाह कोई अदम इस्तेहकाम की तरफ लाने की कोशिश करेगा तो उससे सख्ती से निपटा जाएगा। लेकिन हुकूमत की बहुत भारी ज़िम्मेदारी है कि वो अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करे और वज़ीर आज़म या इंटीरियर मिनिस्टर या पूरी काबीना इमरान खान जो एक्सपोज हो चुके हैं कि उनके मकासद क्या हैं। भारत जैसे मीडिया में ये बात बार बार कही जा रही है कि इमरान खान हमारे मकासद पूरे कर रहे हैं, इमरान खान हम जो चाहते हैं वो कर रहे हैं, इमरान खान फ़ौज को तबाह करना चाहते हैं वही तो हम चाहते हैं, इमरान खान आईएसआई को कमज़ोर करना चाहते हैं वही तो हम चाहते हैं और वो कर रहे हैं। तो हमारे लिए तो वो बहुत अच्छे हैं, हम तो चाहते हैं वो दस साल के लिए उनको हुकूमत मिले ताकि पाकिस्तान का बेड़ा गर्क कर दिया जाए। लेकिन वो ये चाहते रहें, लेकिन पाकिस्तान की 22 करोड़ अवाम, पाकिस्तान के मुहिब वतन सियासतदान, इवन पीटीआई में जो कि इस वक्त इमरान खान से दूर हो रहे हैं, पाकिस्तान के मीडिया, पाकिस्तान की फ़ौज, पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी, पाकिस्तान के सियासतदान, पाकिस्तान के अवाम जो बहुत बड़ी तादाद में है, वो कभी भी भारतीय मीडिया की जो ख्वाहिशात है या इमरान खान की जो कोशिश है और जो साजिश है उसको कामयाब नहीं होने देंगे इंशाअल्लाह। देखते हैं आगे क्या होता है। जल्द से जल्द, बहुत जल्दी ऐसे लोग जिनकी सियासत अब ख़त्म हो चुकी है। पाकिस्तान की अंदर जो लोग पाकिस्तान के को, को कमज़ोर करना चाहते हैं, अल्लाह ताला के फ़ज़ल करम से वही तबाह बर्बाद होंगे। पाकिस्तान को इंशाअल्लाह कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। और पाकिस्तान की हिफाजत करने वाले जो हमारी फ़ौज है उसको इंशाअल्लाह कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। Dr Danish को याद दीजिए, अल्लाह हाफिज़।